सभी दोस्तों को brijwasi show का नमस्कार। आज के वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि अपनी कमर को हम पतला कैसे कर सकते हैं। पहला नुस्खा, साइंस के मुताबिक शरीर के एक हिस्से से फैट कम करना स्पॉट रिडक्शन पॉसिबल नहीं है। कमर का फैट कम करने के लिए पूरे शरीर का फैट कम करना होगा और शरीर का फैट कम करने के लिए कैलोरी डेफिसिट में रहना होगा। अगर आप कमर का साइज कम करना चाहते हैं तो मेंटेनेंस कैलोरी से 200 से 300 कैलोरी कम खाएं। अगर आपके शरीर को 2000 कैलोरी की जरूरत है तो 1700 से 1800 कैलोरी खाएं। दूसरा नुस्खा, एक्टिव रहें। जब कोई एक्टिव नहीं रहता तभी उसके शरीर में एक्स्ट्रा कैलोरी चर्बी के रूप में जमने लगती है। अगर आपकी कमर के आसपास भी फैट जमा हुआ है तो इसका कारण है कि आपकी एक्टिविटी कम है, इसलिए अपनी एक्टिविटी को बढ़ाएं। इसके लिए जिम में एक्सरसाइज कर सकते हैं, वॉकिंग, साइकिलिंग, स्विमिंग आदि भी कर सकते हैं। तीसरा नुस्खा, छोटी-छोटी मील लें। भारत में अक्सर लोग काफी सारा खाना ही एक बार में खाते हैं, इसकी अपेक्षा छोटी-छोटी मील लें, यानी कि दोपहर का लंच और रात के डिनर की अपेक्षा दिन में पाँच से छह बार छोटे-छोटे हिस्से में भोजन करें। अधिक खाने से शरीर एक साथ उतनी कैलोरी बर्न नहीं कर पाता और उसे चर्बी के रूप में जमा कर लेता है। चौथा नुस्खा, लाइफस्टाइल हेल्दी रखें। कमर का साइज कम करने और शरीर का फैट कम करने के लिए हेल्दी लाइफस्टाइल रखें। इसके लिए डेली रूटीन में ग्रीन टी को शामिल करें, जिससे मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने में मदद मिल सकती है। इसके अलावा विटामिन डी वाले फूड्स का सेवन करें। अल्कोहल का सेवन न करें और चीनी वाले फूड से भी दूर रहें। पांचवा नुस्खा, जंक फूड को अवॉइड करें। जंक फूड और फास्ट फूड शरीर में एक्स्ट्रा कैलोरी देती है। इन फूड्स में कोई न्यूट्रिशन नहीं होता और सिर्फ शरीर मंक फैट बढ़ाते हैं। यही फैट शरीर में चर्बी के रूप में जम जाता है और कमर के आसपास स्टोर हो जाता है। इसलिए कमर का साइज कम करने के लिए और कैलोरी इंटेक कम करने के लिए इन फूड्स का सेवन न करें। छठा नुस्खा, पर्याप्त नींद लें। चर्बी या फैट कम करने के लिए पर्याप्त नींद काफी जरूरी है। नींद लेने से स्ट्रेस हार्मोन कम होता है और बॉडी रिकवरी मोड में जाती है। ऐसा करने से वजन कम करने में मदद मिलती है और आप खुश रहते हैं। इसलिए हमेशा कम से कम सात से आठ घंटे की नींद जरूर लें। तो ये थे कुछ नुस्खे जिसको फॉलो करके आप अपनी कमर को पतली कर सकते हैं। दोस्तों, पूरे वीडियो में इस बात पर जरूर ध्यान रखिएगा कि डॉक्टरी सलाह ही सब कुछ है। ऊपर बताए गए नुस्खे घरेलू हैं जो आप अपने हेल्थी जीवन में फॉलो कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।